दोस्तों अगर आप भी महेंद्र सिंह धोनी और रोहित शर्मा को सबसे बेहतर खिलाड़ी मानते हैं तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों भारतीय टीम के साथ Sri Lanka के लिए रातों रात रवाना हुए भारतीय टीम के नए Mentor महेंद्र सिंह धोनी। जी हां दोस्तों, Sri Lanka की धरती पर भारत को टी ट्वेंटी सीरीज खेलनी है, जिसके लिए अब दोनों टीमें तैयार हो चुकी हैं। लेकिन इस बीच टी ट्वेंटी सीरीज के शुरू होने से पहले भारतीय टीम Sri Lanka की धरती पर रवाना हो चुकी है। इस बीच भारतीय टीम के खिलाड़ियों के साथ भारतीय टीम के नए हेड कोच और Mentor Sri Lanka के लिए भी रवाना हो गए हैं। तो आखिरकार कौन कौन Sri Lanka की धरती पर रवाना हुआ ये तो हम आपको बताएंगे ही, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है महेंद्र सिंह धोनी और रोहित शर्मा में कौन सबसे खतरनाक खिलाड़ी है, कमेंट में जरूर बताइए। दोस्तों जैसा कि आपको पता है, भारतीय टीम ने हाल ही में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप को अपने नाम किया है, जिसके बाद भारतीय टीम के दिग्गज खिलाड़ियों ने संन्यास ले लिया। हालांकि अब भारतीय टीम के युवा खिलाड़ियों ने अपने बेहतर प्रदर्शन के जरिए हाल ही में जिम्बाब्वे की टीम को टी ट्वेंटी सीरीज में जिम्बाब्वे में जाकर चार एक से हराया, जिसके बाद अब भारतीय टीम को Sri Lanka की टीम के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज और वनडे सीरीज खेलनी है। आपकी जानकारी के लिए बता दें, भारत और Sri Lanka के बीच तीन मैचों की टी ट्वेंटी और तीन मैचों की ही वनडे सीरीज खेली जाने वाली है, जो कि सत्ताईस जुलाई से Sri Lanka की धरती पर शुरू होगा। और ऐसे में इस सीरीज के लिए दोनों टीमों का ऐलान हो चुका है और इस सीरीज के लिए दोनों टीमों ने अपनी तैयारी शुरू कर दी है, जहां पर अब भारतीय टीम के सभी खिलाड़ी Sri Lanka के लिए रवाना हो चुके हैं, जिसमें भारतीय टीम के नए कप्तान, नए हेड कोच के साथ भारतीय टीम के नए Mentor भी Sri Lanka की धरती पर रवाना हो गए। इस बीच भारतीय टीम के नए कप्तान सूर्य कुमार यादव के साथ भारतीय टीम के पूर्व उप कप्तान हार्दिक पांड्या और भारतीय टीम के मौजूदा उप कप्तान शुभमन गिल भी भारतीय टीम के लिए दिखाई दिए। इसके अलावा रिंकू सिंह, संजू सैमसन और मोहम्मद सिराज भी भारतीय टीम के साथ दिखाई दे रहे हैं। इतना ही नहीं, भारतीय टीम के खिलाड़ियों के साथ भारतीय टीम के स्टाफ मैनेजमेंट के रूप में भारतीय टीम के नए हेड कोच गौतम Gambhir भी मौजूद थे, जो कि प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर चुके हैं। इतना ही नहीं, भारतीय टीम के लिए स्टाफ मैनेजमेंट के तौर पर अभिषेक नायर को भी भारतीय टीम के साथ देखा गया। तो वहीं अब भारतीय टीम के साथ Sri Lanka की धरती पर महेंद्र सिंह धोनी को अलग से रवाना कर दिया गया है, जो कि टीम के साथ नहीं गए हैं। लेकिन अब बी सी सी आई के सूत्रों के हवाले से खबर सामने आई है कि एम एस धोनी को अगले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दो हज़ार छब्बीस को ध्यान में रखते हुए Mentor के तौर पर अब फिलहाल तैयार किया जा रहा है। बी सी सी आई के अनुसार एम एस धोनी भारतीय टीम के सबसे सफल कप्तान रहे हैं और ऐसे में बी सी सी आई को उम्मीद है कि एम एस धोनी और गौतम Gambhir दोनों खिलाड़ी अपनी रणनीति के चलते भारतीय टीम को अगले T twenty world cup champions trophy और वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के लिए बेहतर तरीके से तैयार करेंगे और युवा खिलाड़ियों के साथ अनुभव खिलाड़ियों के साथ में भारत को ज्यादा से ज्यादा ऊंचाइयों पर ले जाने का काम करेंगे, क्योंकि इन दोनों खिलाड़ियों के पास में काफी ज्यादा अच्छा प्रदर्शन करने का अनुभव भी है। दोनों ने काफी क्रिकेट खेला है और ऐसे में अब माना जा रहा है कि भारतीय टीम Sri Lanka के खिलाफ टी ट्वेंटी और वनडे सीरीज दोनों को अपने नाम करते दिखाई दे सकती है, जिसके चलते भारतीय टीम को काफी ज्यादा फायदा भी मिल सकता है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, भारतीय टीम को Sri Lanka के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज में जीत मिलेगी या नहीं? कमेंट में जरूर बताइए और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें। धन्यवाद।